देखी गाइस कुछ दिनों पहले मैं आपके लिए आईफोन 6S की अन्बोक्सिंग लेकर आया था जो था 16GB वेरियंट वट उसके बाद मैंने उससे स्मार्टफ़न को अपने छोटे भाई को दे दिया और उसके बाद आप लोगों के नीचे कमेंट आए उस पर आपने बहुत अच्छे सपोर्ट करा 6000 के आप रॉक्स आज उस वीडियो पर व्यूज है आप सभी के लिए पहले तो ग्रेट थैंक्यू बोलता हूं और उसके बाद आपके वहां पर कमेंट से आप लोगों ने वहां पर बहुत सारी क्वेस्चिनिंग करी थी कि आप इस स्मार्टफ़न म मेरे पास आईफोन 6S है बट इसमें हमारे पास दिए बेरियेंट जो कि मैंने दोबारा इसको बाई किया है आज सभी की वीडियो के लिए तो इस वीडियो में हमें इसी की PUBG Experience के बारे बात करेंगे इसके साथ साथ इसमें जीओ को एनेबल करेंगे और उसके साथ हम इसका ब और इसे स्मार्टफोन की जो बैटरी हेल्थ है वो अल्डेडी आ रहे है ये 77% के एप रॉक्स मतलब कि जो आपका न्यू स्मार्टफोन बैटरी वेकप देगा उससे कम ही ये स्मार्टफोन आपके लिए बैटरी वेकप देगा तो वो मैंने आपके लिए पहले ही बता दि परफॉर्ट दिया और उसके साथ-सत आप लोगों ने वहाँ पर कमेंट करके बोला कि आपके लिए इसकी परफॉर्मेंस की वीडियो देखनी है और इसके साथ-सत आप लोगों के कुछ कॉश्चन्स थे कि इस स्मार्टफ़न में जियो सेम का सपोर्ट आपके लिए देखने को मिलता है या नहीं तो फ़र्श्टली मैं आपके लिए यहाँ पर जियो सेम को एनेबल करके बताता हूँ जैसा कि ये स्मार्टफ़न वोल्टी ई है मतलब कि आपके लिए इसमें 4G वोईस कॉलिंग के साथ 4G नेट भी ऑपरेट कर सकते हैं आप इसे स्मार्टफ़न में तो जल्दी से इसमें जियो सिम को एनेवल करते हैं और उसके बाद बात करेंगे PUBG परफॉर्मेंस की आपके लिए बहुत ऑच्छी डिस्प्ले की कलर कॉयलिटी बहुत अच्छी देखने को मिलती है एपल की तरफ से इसके साथ-साथ आपके लिए इसमें 4.7 इंचिस की डिस्प्ले जो साथ थोड़ी छोटी डिस्प्लेय है in the comparison than other smartphone but आपके लिए इसमें A9 का chipset मिलता है जो कि एक बहुत ही अच्छा chipset है आप इसको आज भी 2019 में भी use कर सकते हैं साइब आपके लिए इसमें थोड़ा बहुत lag ना देखने को मिले आपके लिए इसमें थोड़े बहुत इसमें देखने को मिलेंगे तो वो आपके लिए battery से related होंगे या heating से related होंगे इसके साथ-साथ आपके लिए single speaker का support मिलता है जो आपके लिए नीचे मिलती है speaker grill इसके साथ-साथ देखी friends से आपर हम PUBG Mobile को run कर रहा है ग्राफिक्स आप इसे smart phone के देख रहा होंगे जो quality चल रही है वो आपके लिए यहाँ पर HDR quality देखने को मिल लई इसमें आपकी battery consumption ज्यादा हो सकता है बट आप अगर चाहें battery saving के लिए तो इसमें battery saving mode on करके और उसके साथ PUBG की gaming quality को भी कम करके इसे smart phone को run कर सकते है इसके साथ साथ मैं आपके लिए यहाँ पर skip करता जाओंगा because of video ज्यादा बड़ी नहाओ इसके साथ साथ इसकी battery देखते है एक game के बाद तो यहाँ पर battery हो चुकी 64% के करीब इसके बाद एक और game play करेंगी जिससे पता चल सके आप एक वार battery चार्ज करके कितना mobile में game run कर सकते हैं तो यहाँ पर हम यहाँ पर second game start करते हैं तो यह हमारा PUBG mobile का second game start हो गया है इसमें आपके लिए graphics बहुत अच्छी देखने को मिलते हैं बट आपके लिए 1715 mAh का battery backup मिलता है मतलब कि आप इसमें 2-3 game खेल सकते हैं अगर आप saving mode पर डालते हैं इसके बाद यहाँ पर देखी यह वाला game भी हमारा यहाँ पर complete हो चुका और इसके बाद हमारा जो battery performance है वो battery rating आचुके 2% के app rock के लिए battery performance बिल्कुल भी अच्छी देखने को नहीं मिली इसकी बज़ए से आप इसमें game ज्यादा देर तक नहीं खेल सकते हैं और इसके साथ-साथ इसको मैंने without game खेले दिन वर भी smartphone को use किया तो वही मैं battery backup आपके लिए इस smartphone को 6 hours 30 minute के app rocks आपका smartphone चल सकता है अगर आप इसमें game operate नहीं करते हैं यह आपके लिए calling, messages, net वगरा आप इसका उपयोग करके game ना खेल कर इस smartphone को 6.5 गंटे का battery यह कब दे सकता है अब आपके ऊपर choice है कि आप इस smartphone को लेना चाहते हैं यह नहीं लेना चाहते हैं देखी गाई, जैसा कि आपने वीडियो को देखा उसमें मैंने PUBG operate करके बताया जिसमें मैंने आपके लिए high quality पर game play किया उसके बाब जूद friends आप स्रिफ 2 game इसमें आप खेल पाए एक बार 100%, 98% के app rocks battery थी और 2% बची जब हमने इसमें 2 game operate करे इसके साथ साथ अगर आप ज्यादा games इसमें खेलना चाहते हैं तो आप इसकी quality जो PUBG quality उसको कम कर सकते हैं उसके साथ साथ आप इसमें power saving mode पर इसको रख सकते हैं उसके बाद आप अगर game खेलेंगे तो वो 2-3 या 4 times हो जाएगी इसकी capacity और उसके बाद भी थोड़ी बहुत बैटरी बस सकती है इसके अलावा बात करते हैं without gaming performance की बैटरी वेकप की तो वो एप्रोक्स आपके लिए 6 hour के एप्रोक्स देखने को मिल सकता है जो आपका new smartphone है उसमें 7 hour से 8 hour मिलता है बट आपके लिए 77% के साथ इसकी बैटरी हेल्थ आती है तो उस विज़े से ये new smartphone से थोड़ा कम बैटरी रेकप देगा और अगर आप को एप वीडियो अच्छ लगती है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अभी तक आपने इसकी unboxing वीडियो ना देखियो तो में उपर जाके पोल में ये नीचे जाके description में आके link पर जाके उस वीडियो को देख सकते हैं जिससे आपके लिए इसकी specification इसके box content के बारे में और क्या है इसकी quality उस सभी questions का अंसर आपके लिए उस वीडियो में देखने को मिल जाए और आपको ये वीडियो अच्छ लगती है तो प्लीज इस वीडियो को like करें जिससे मैं motivate होता हूँ और चैनल को कलने subscribe जिससे आपके लिए technology related videos और ऐसे ही smartphone के अनवाक्सिंग में चैनल पर देखने को मिलती रहती है और अगर आपके भी मन में कोई doubt है तो आप नीची जा कमेंट में पूछ सकते हैं उसको clear करने कि मैं आपके लिए पूरी कोसिस करूँ like the video comment below and subscribe my channel thank you for watching guys आगे मिलती है अपन किसी नई वीडियो में